यदि दूर हो जाने से अगर संभबना बढ़ जाता है तो दूर हो जाएए उन सभी वेक्तियों से जो बाद बाद पे आपका अपमान करता है आपकी निंदा करते हैं आपको रोकनी की प्रैश करते हैं आपको नीचा दिखाते हैं क्योंकि उनके साथ रहेकर उन सभी वेक्तियों के साथ रहेकर जो आपका मुल्य समझ नहीं पाते हैं आप अपना स्वाभिमान अपना आत्म विश्वास अपना वेक्तिव्यों जुका देंगे दूर हो जाए उन सभी संघर्षों से उन परिस्थितियों से जिनका सामना करने पर पूई फल नहीं मिलने वाला तो गुड मॉर्निंग विलकम टू माई सुपर लाइपस्टायल तो अभी मैं अपना करम पानी लेके बैठी हूँ क्योकि मैं सोची हूँ आज मॉर्निंग से कै मैं आज से मेरा अपना रूटिंग आप आप लों के साथ शेर करूंगे जो एक जैस और डायेट का जो रूटिंग है आप लोगे साथ तोरा तोरा करके श्या nhất करूंगी जुषाथा एक सहार नहीं करूंगे दो चार्टो करके ही रेसिपी दाईट कर 이상 करोंगे उससे क्या होगा आप लोग Candy हो जाए चार्ड ने करोंगे उसे क्या हो कि अब लोग वह भी बहुत एजी हो जाएगा समझने में करको पूरा रेसिपी शेयर करूंगी और क्या क्या करती हूं, क्या क्या खाती हूं, क्या क्या पीती हूं, सब चीश शेयर करूंगी तो अभी मैं ममा को स्कूल भेजने के बाद मैं आ गई हूं घरम पानी पी के अभी जाओंगी एक्साइस करने तो मैं सबसे पहले अपना वाक आउट स्टार्ट कर दी हूँ तो सबसे पहला ये जो exercise है इसको आप लोग देख लीजिए ये पहला exercise है उसके बाद हो गया second exercise उसके बाद हो गया ये third exercise इसके बाद ये हो गया फोर्थ exercise मैं फोर्थ फोर्थ करके exercise सेयर करूंगी आप लोके शाद उसके बाद मैं सीधा आगे हूँ नहाद होके अपना ब्रेकफस्ट बनाने के लिए बहुत जोर का भूक लग गया है तो मैं इधर ले ली हूँ ओर्स इस थोड़ा सा बस अपनी लिए दो हो जाए चिला उसी की सबसे मैं कॉंटिटी की सबसे मैं फ्राइ करूंगे इसको गोल्डेन फ्राइ करूंगी उसके बाद मैं थोरा सा काजू दे दी थी और जितना भी मेरा पास ओर स्थाना तो थोरा सा ड्राइ ड्राइ दिख रहा था तो मैं सोची एक ही बार में ड्राइ रोस्ट करके रख देती हूँ तो इसमें क्या होगा मेरा काम हलका हो जाएगा तो इधर मैं ले ली हूँ प्याच, टमाटार, हरी मेर्ची और लसुन के दो तिन कलिया उसके साथ है लसुन जो पीसा हुआ है इन सभी को मैं अभी चॉप करूंगी क्योंकि मुझे चीला बनाना है तो अभी चॉप करना जरूरी है तो मैं सबसे पहले चॉपर लेके मैं इसक को चॉप करूंगी सबसे पहले मैं प्याच, लसुन, टमाटार, मिर्ची सब डालके अभी मैं चॉपर से इसको चॉप करने करूंगी और ओर्स को तो मैं ट्रायय रोज्ट करके रखती हूं मैं उससे क्या होता हैů जो आप जब ही मन करें तभी आप नासता फटा-फट बणा सकते हूं और ब्रपर नीकालो přेष्प करने ज़रूरत नहीं रहता है हार एक सामान उसी के साथ आप लोग के इतना अच्छा रेसी भी शिखाऊंगी ना आप लोग सोच भी नहीं सकते हैं तो जो भी हो मेरा चॉप करना तो हो गया है अभी तोड़ा सा मैं अद्रग डालूंगी और इसके साथ मैं अभी मिक्सी जार में अभी मैं जो पोर्स को मैं ट्राइ रोस्ट करके रखी हो ना उसको मैं दे दूंगी अभी इसको मैं पाउडर बनाऊंगी तो मेरे लिए दोठोई बनाने से मेरा पेट भड़ जाएगा इसके हिसाब से मैं उसी के हिसाब से मैं उतना ही ल तो मेरा हो गया है पॉडर बन गया है तो मैं जिसमें चॉप करके रखी थी उसी के अंदर मैं डाल दी ओगी पॉडर को अभी इसके अंदर मैं जीतना भी सुखा मसाला है उस सब को मैं धीरे-धीरे करके डालूंगी सबसे पहले हल्दी पॉडर उसके बाद जीरा धनिया ड्राइ रोस्ट करके जो पाउडर बना के रखते हूं उसी को मैं दी हूं उसके बाद अब के स्वाद के अनुसा नमक नमक थोड़ा कमी खाईएगा क्योंकि आप जो डाइट में हो नमक कम खाना ही ठीक है अब ही मैं इसके अंदर पानी डालूंगी पानी डालके मैं थिक बैटर बनाऊगी आप इसको दही के साथ भी सर्प कर सकते हो या अचार के साथ या ऐसे ही खा सकते हो बहुती टिस्टी बनता है क्रांची क्रांची टाइप और हुथी स्वाधिस्ट बनता है क्योंकि इसके अंदर मैं तो हर एक चीज डाल दी हो अभी मैं धनिया पत्ती को मैं चौप करके डालूंगे जो आप ऐसे ही खा सकते हो ऐसे पैक करके लेके जाओ ऑफिस में आप कोई कोई बात नहीं बहुत टाइम तक पेट भरा रहता है और हम लोग के हाउस वाइफ के लिए हम लोग तो कभी कवर सोचते क्या बनाओ नहीं बनाओ चलो ऐसे हैं खा लेते हैं मगा नहीं ऐसे थोड़ा सा अगर महनत करोगे ना तो आपके लिए हेल्थी एक नास्ता बन जा बनके रेडी हो जाएगा हम लोग लेडिस लोग क्या करते हैं जो भी बनाते हैं बासी या कुछ भी हम लोग खा लेते हैं क्योंकि उसको वेस्टेज नहीं करते इस वज़े से हम लोग के हिल्थ के उपर असर पड़ता है तो जो भी हो मैं फ्राइंग पैन गरम करने के का घाड़ा क्योंकि चीला जैसे बनाते हैं वैसे बनाने के लिए मैं उसी टाइब का बैटर बनाई हूं तो मैं भी फ्राइंग पैन के अंदर मैं इसको फैलाओंगी एक एक कड़की बनाओंगी और बहुत ही क्रांची बनता है और मूं में डालोगे ना मूं में एक्दम गुल जाता है इतना स्वादिस्त को इस सब्जी के जवरती नहीं पड़ता है हां अगर दही के साथ खाओगे तो और भी बढ़िया लगता इसको रायति के साथ दही के साथ आप लोग अगर चाहोगे तो बहुत सारा सब्जी के साथ भी बना सकते हो तो मैं इसको लो फेम म धक्कन के साथ इसको पकाऊंगी तो अभी मेरा नीचे का जो बेस है उपक गया है तो उपर से मैं एक दो बुन्थ ओयल डाल के अभी इसको पल्टी कर लूँगी देखे नीचे कितना सुन्दर क्रांची चीला बनके रेडी हो गया एक तरफ का और लिधरा पकड़ा है यह देखे मेरा दोनो तरफ बग गया है मेरा हो गया है मेरा चीला बण गया है तो अभी इसको निकाल के और एक ठो चीला बनाऊंगी तो मैं एक चीला लेके आ गई हूँ और इक चीला बनाने के लिए मैं उसको ढगब के धीमी आज में मैं इसको पकने के लिए छोड़ दी हूँ और मैं इधर आ गई हूँ बाबुम भी जग गया है और मैं अपना ब्रेक्फस्ट भी स्टार्ट कर दी हूँ और मैं गाना सुनते सुनते में अपना ब्रेक्फस्ट कम्प्लीट कर रही हूँ और सुबह सुबह ना कृष्णा जी का जो भचन है उसी को मैं सुन रही थी और मैं म्यूट कर दी हूँ क्योंकि कॉपी राइट के वज़ा से बाबुन जस्ट अभी अभी उठा है इसलिए मैं उसको थोड़ी देर बादी मैं उसको ब्रश कड़ा के उसको नास्ता दूंगी बहुत टेस्टी बना था इसलिए मैं बहुत टेस्टी बना है लुक करे लोड़ी बना है तो गई बना है टॉम आमेंगी ओोड़ी ऑना हैना है बनाही बहुत जिए बनाही थी बहुत आवड़ी बहुत ऑगदील मेरा हम लोग का साकारी होता है ना उतने प्याज नहीं डाल पाते हूं इसलिए ना उतना अच्छा नहीं बनता है मगार आप लोग के मर्ची इसमें बीन्स गाजर कुछ भी वेजटेबिस रहा सकते हूं अच्छा नहीं डाले से ना इसके बाद दूगना हो जाते हैं तो इसलिए कुछ भी वेजटेबिस डालिएगा मगार या जातला लग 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 सुन यह तीनों को चड़ू डाले इसको बना के दूट हो आकर उसको बाद पानी पी लेना इसके आदे गंडे के बाद उसके अच्छा यह दूग सुन खतन कर लो दूट हो मेना अटां फेल जाए रहा जाए इसके बाद प्याट हर्या हो आज तक और मुझा बनाने के लिए ना इस वजह से लिए टाएक लिए इस बजह से नहीं जोग सोचें कि चलो जो भी है वासी या भी हम लोग खा लेते हैं दोस्तों मत कीजी ऐसा है है थोड़ा सा मैनत कीजिए इन अच्छा है दिकाना खाई ए आपके हेल्ट के लिए भी अच्छा होगा और कि अपने लिए सोच भाई कितने दिन इन सब के लिए सोचों था हम लोग का जो फिंगर है ना ख़ाब होते जा रह जो हुवत ही एसके वजह साना वही हम लोको को देख नहीं को सबको धियान रुखना है हो हमलोका डियूटी है है दियान रखने के बाद की लिए भी द्यान रखना होगा जैरूरी इसको फीनिश करण लेतूं तो मैं सीधा आ गई हूँ जूस बनाने के लिए दो औरेंज का जूस बनाऊंगी तो मैं अपना नास्ता खतम करके बरतन क्लीन करके उसके बाद जूस बनाऊंगी उसके बाद तुरंट पीने के लिए पैठ़ूंगी योजो तुरंद बना Rank के चोड़ देना वँ ठीक नहीं होता है तो बावुन के लिए मैं निकाल के रखी हूं इसके लिए बात में उसको निकाल के दूँगी गो दो और एंच में हो जायेगा और यह जादा मीठा नहीं है हल्का सा मीठा है तो एक बोड़ा लेके आया था मेरा हस्बेट जाने से पहले तो उसी का दो चाट्टों ही बचा है अभी तो मैं अपना जूस पीने के लिए बैठ गई हूँ तो रथरोगर के पीना ही ठीक होता है तो मैं इसको थोड़ा थोड़ा करके पीऊंगी पीने के बाद हो जाएदा मेराज का ब्रिक्फास्ट और उसके बाद मैं जाओंगे मार्केट आसमी मार्केट है फिर भी बूंद बूंद तो पानी केरी रहा है हमेशा हमेशा गिर तो तीन दिन से लगातार ऐसे ही पाड़ी भी बूंद दूब निकल कर रहा है तो यसा ही हो रहा है तो वावूंज अग गया है और मैं अचना जूस को फिनिश कर लेते हूं तो आज के लिए चली एक जाज के लिए इतना ही तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियोंने तब तक ले मिरे साथ बने रहे हैं तक याज के है ओयग मॉनिंग और नहीं तो मॉर्ण नहीं तो